Awakening with Brahma Kumaris.
नमस्कार, स्वागत है आप सबका Awakening विद BrahmaKumaris में। आपकी ज़िंदगी का एक लम्हा चुराते हैं, एक वो पड़ाव जब आप ऑफिस से घर पहुँचे, थके आरे घर पहुँचे, तो क्या देखते हैं दरवाज़ा खोलने पर कि दोनों बच्चे घमासान युद्ध में भिड़े हुए हैं। कोई किसी के बाल खींच रहा है, कोई चिल्ला रहा है। ऐसे में आपका पहला रिएक्शन क्या होता है? कहीं ना कहीं गुस्सा अंदर से बाहर आता है और उस पागलपन में आप भी पागल हो जाते हैं। कितना भी कंट्रोल कर लें, लेकिन वो गुस्सा आपके हाथ से या आपके सामने आ ही जाता है। क्या इस गुस्से को भी हम कंट्रोल कर सकते हैं? क्या ये गुस्सा जायज़ है? क्या गुस्सा जो है वो हमारे हाथ में है? गुस्सा क्या हमें Depression की तरफ ले जाता है? क्या कारण होते हैं गुस्से के? Depression से जुड़े कितने ही मुद्दों को हमने अपनी इस पूरी श्रृंखला में तलाशा है, जानने की कोशिश की है कि क्या कारण है कि Depression होता जाता है। आज हमने आपसे वादा किया था कि हम गुस्से के ऊपर कुछ ज़्यादा बातें करेंगे। क्यों आता है गुस्सा, क्या कारण होते हैं और किस तरह से उसे हम अपनी ज़िंदगी से दूर कर सकते हैं। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं जाने माने psychotherapist doctor Girish Patel. A very warm welcome sir.
नमस्कार।
नमस्कार। और हर बार की तरह हमारे साथ हैं ब्रह्मा कुमारी सिस्टर शिवानी, आपका स्वागत।
Om Shanti.
Om Shanti. उसी सिनेरियो की तरफ चलते हैं डॉक्टर साहब की गुस्सा जो है, अभी तक हम कई बार ये कहते थे कि वो जेन्युइन है, वो आता ही है, कितनी भी कोशिश कर ले गुस्सा आ ही जाता है, स्वतः हो जाता है। अब ये सिचुएशन अगर हम देखते हैं कि अपने ही बच्चे you know कि आपस में भिड़े हुए हैं, इसमें हम कुछ भी नहीं कर पा रहे, लेकिन गुस्सा आ जाता है। वो जो पागलपन जब दिखता है तो हम भी कहीं उसमें पागल होने लगते हैं। क्या इसे कंट्रोल कर सकते हैं?
डेफिनेटली कर सकते हैं। पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि भी ये आवश्यक नहीं है कि आप गुस्सा करो।
हम्म।
ये भी थोड़ा सोचो कि भी गुस्से से क्या उसमें बेनिफिट होना है, आप भी डिस्टर्ब होंगे और बच्चे पीसफुल नहीं होने।
ये हम जानते हुए भी कि गुस्सा मुझे नहीं करना है, वो जो आ जाता है, जो आता ही एक रिफ्लेक्स एक्शन की तरफ की तरह मान लेते हैं हम कि एक रिफ्लेक्स एक्शन है।
हाँ, तो हाँ,
जैसे मुझे स्नीज़ करना ही है तो मैं मानती हूँ कि स्नीज़ अगर मैं करूँगी या छींकूंगी तो वो एक रिफ्लेक्स एक्शन है।
हम्म, सेक्शन
सिमिलरली अगर ये सब कुछ मैं देख रही हूँ तो मुझे गुस्सा आएगा ही। क्या ये रिफ्लेक्स एक्शन है या नहीं? गुस्सा जो है वो हमारे अपने कंट्रोल में है।
वास्तव में रिफ्लेक्स एक्शन नहीं है, वो आपका एक प्रकार से रिएक्शन है। अभी यही सिनेरियो आप देखो कि भी जैसे आपके घर में हुआ, पड़ोसी के घर में ही होता हो तो, तो आपको गुस्सा नहीं आता।
हम्म। हम्म।
सीन तो वही है, परंतु यहाँ पर आपके इमोशंस अटैच्ड है। आप चाहते थे कि मैं घर जाऊं तभी सब कुछ पीसफुल होना चाहिए, बच्चे पढ़ रहे हैं, शांति से बैठे हैं, और आपकी इच्छा के अनुसार नहीं हुआ, इसके कारण आपको गुस्सा आया। तो जो मूल कारण है गुस्से का कि जब चीजें आपकी इच्छा के अनुसार नहीं होती है तब आपको क्रोध आता है।
बिल्कुल, एक ये कारण बहुत बड़ा सा हमारे सामने आता है कि जब हमारी इच्छा के अनुसार चीज़ें नहीं हो रही हैं तब हमें गुस्सा आता है।
आता है।
सिस्टर शिवानी, हमारी इच्छा के कारण नहीं हो रहा, जैसा हम चाह रहे हैं वैसा नहीं हो रहा। गुस्से को हम जायज़ मान लेते हैं कि क्यों नहीं ऐसा हो रहा, क्यों ऐसा नहीं लोग, मैं तो सही कह रही हूँ, क्यों ये सही तरीका नहीं है, ऐसे लड़ना थोड़ा अच्छी बात है, तो सही तरीके से जीना चाहिए इन्हें, तो ये क्यों नहीं मेरी बात समझ रहे और इसलिए मुझे गुस्सा आ रहा है।
जो आपने कहा कि रिफ्लेक्स एक्शन है, इसको हम कैसे इवैल्यूएट करेंगे, क्योंकि मेजोरिटी लोग ये समझते हैं कि ये एक स्पॉन्टेनियस नेचुरल रिएक्शन है, इसमें हमारी कोई चॉइस नहीं है, हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, सामने सीन है, ये एक नेचुरल रिएक्शन है। क्या ये सेम रिएक्शन आप हर टाइम करेंगे जब भी वो सीन आपके सामने आएगा? नहीं। जिस दिन आप ऑफिस से बहुत अच्छे मूड में आ रहे हैं, आपका जो डिस्टर्बेंस लेवल होगा वो कम होगा। जिस दिन आप बहुत अपसेट हैं किसी बात से, उस दिन आप छोटी सी बात को देखकर भी बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होंगे। अगर वो एक रिफ्लेक्स इनवॉलेंट्री एक्शन होता, वॉलेंट्री या इनवॉलेंट्री, स्व इच्छा से या ऑटोमेटिक है, अगर वो ऑटोमेटिक होता तो वो बाहर की परिस्थिति के अनुसार हमेशा हो जाता, जैसे ही झगड़ा देखा ऑटोमेटिक रिएक्शन। लेकिन अभी ऐसा नहीं हो रहा है, कभी-कभी कम आ रहा है, कभी ज़्यादा आ रहा है, तो ये ऑटोमेटिक नहीं है।
Sometime you enjoy.
हमारी जो इंटरनल एनर्जी लेवल हम उस दिन कैरी कर रहे हैं या over a period of time जो अक्यूमुलेट हो गई है, ये बाहर की परिस्थिति सिर्फ एक ट्रिगर होती है। और वो भी हमारी जो बिलीफ सिस्टम्स बनी हुई हैं कि इनको अगर ठीक करना है अभी तो गुस्सा ही करना पड़ेगा, ये बहुत बिगड़े हुए हैं, इनको अगर चुपचाप बिठाना है तो एक ज़ोर से चिल्ला दो, अभी चुपचाप बैठ जाएंगे।
हम्म।
दीज ओल्ड बिलीफ सिस्टम्स जो हमने क्रिएट करके रखे हैं, this bring about this reaction.
हम्म।
लेकिन वो सब कुछ इतनी फास्ट हो जाता है कि we think that you know ये मेरे कंट्रोल में नहीं था। उस समय शायद हम लॉजिकली सोच के गुस्सा नहीं करते, ऑब्वियसली हम we don't go through that process, लेकिन हमने वो प्रोसेस बहुत लॉजिकली बनाया हुआ है अंदर कि this is the way it works. इस आप इवन जैसे स्कूल में देखिए, टीचर एंटर करती है, बच्चे ज़ोर ज़ोर से शोर मचाते हैं, वो उन्होंने एक लॉजिकल सोच के प्रोसेस बनाया कि और ज़ोर से चिल्लाती हैं, you know, louder than the noise of the class to say please keep quiet. Mm. And you know, sometimes when you can't shout so loudly, आप वो डस्टर लेकर ज़ोर ज़ोर से you know table पर बैंग करते हैं। तो नॉइज़ है, उसको आप नॉइज़ से ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। What message are we giving the people कि आप डिस्टर्ब्ड हैं तो मैं भी डिस्टर्ब हो रही हूँ आपके साथ।
हम्म। और मैं अगर आप डिस्टर्ब कर रहे हैं या अम, अ, है एक डिस्टर्बेंस, तो उसे लाउडर डिस्टर्बेंस ज़्यादा स्ट्रांगली अगर मैं करूँगी तो वो मैं कंट्रोल में ले लूँगी।
या राइट, इट्स लाइक सेइंग कि ये पोल्यूशन कर रहे हैं, इनकी पोल्यूशन को ख़त्म करने के लिए मुझे और पोल्यूशन करनी है।
हम्म।
It just won't work like that, you know. So it's peace which will finish that restlessness rather than anger which will finish that anger.
hmm. So again you know ये जो हमारे मिथ है, हमारे जो, जो रॉन्ग बिलीफ्स हैं कि, अ, ये एक रिएक्शन है, एक रिफ्लेक्स एक्शन है, मुझे पता ही नहीं चला, ये उसके, इसके अलावा मेरे पास कोई और चारा ही नहीं था। कई तरह के गुस्से होते हैं, हम उन कारणों पे आते हैं कि, अ, डॉक्टर साहब की क्या क्या वजह है जो गुस्सा हमें आता है बेसिकली।
पहला कारण तो जिस परिस्थिति में भी हमने देखा कि हमारी इच्छा के अनुसार कार्य नहीं होता है। दूसरा महत्वपूर्ण कारण है, एक छोटा सा फायदा भी है। किसी ने मेरे वर्कशॉप में भी कहा कि जब मैं गुस्सा करता हूँ ना तो मैं औरों को मैनिपुलेट कर पाता हूँ।
हम्म।
मैं गुस्सा करता हूँ मेरी इच्छा अनुसार होता है, I am able to control others, तो इसलिए भी लोग गुस्सा करते हैं। भले एक शॉर्ट टर्म है परंतु वो छोटा सा ही फायदा है, कोई बहुत बड़ा फायदा नहीं है।
लेकिन ये प्रैक्टिकल में दिखाई देता है ना होते हुए।
हाँ, ये बात सही है।
That's why it builds up the belief system
या, या।
हम्म।
कि it's the easiest way to get work done.
हम्म, या, no but
हम्म।
आप चिल्ला दीजिए और काम हो जाएगा।
it's wrong.
सबॉर्डिनेट्स के साथ खासकर अगर हम घर पे देखते हैं, अगर हाँ।
नहीं, इवन हस्बैंड वाइफ के साथ, इवन पेरेंट्स चाइल्ड के साथ, किसी के साथ भी इट वर्क्स ना।
हम्म।
आप जोर
No but how it works, अगर नहीं आप साइकोलॉजिकल मैकेनिज्म थोड़ी देखो कि क्रोध से डर निर्माण होता है और डर के कारण आप लोगों को चेंज कर पाते हैं, मैनिपुलेट कर पाते हैं।
हम्म। हम्म।
परंतु डर जो है वह बहुत ही एक कमजोर मोटिवेटिंग फैक्टर है।
हम्म।
डर से लंबा समय काम नहीं हो सकता है।
हम्म।
जैसे आप चाहो कि भी मेरे डर से बच्चे पढ़े, तो जब तक आप उनके सर पे खड़े हैं वह पढ़ेंगे, परंतु जैसे ही आप और कुछ करने लगे वह भी दूसरे काम में बिजी हो जाएँगे।
और जैसा कि आपने कहा कि motivating factor, you know, so motivating factor जो है वो इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि दूसरे को मोटिवेट करने के लिए कोशिश करें ना कि दूसरा काम कर पाए।
hmm, हम्म, हम्म, हम्म।
सो उसके लिए अगर वो मोटिवेटिंग फैक्टर पॉजिटिव होगा तभी तो पॉजिटिव रिजल्ट्स आएँगे।
तब वो करेगा। हम्म, हम्म, हम्म,
बिकॉज अगेन बीज, ये तो हम कहते ही आ रहे हैं कि थॉट से डेस्टिनी है या बीज से पेड़ फल तक अगर हम जाते हैं तो द बीज has to be, uh, the
हम्म,
and most
true.
True.
Important है कि आप काम तो करवा लेंगे शायद, लेकिन रिलेशनशिप का क्या हुआ?
हम्म।
चाहे वो पेरेंट चाइल्ड है, कोई भी रिलेशनशिप है, उसकी फाउंडेशन तो कमज़ोर होती जा रही है ना। हर टाइम आपने एंगर को एक मोटिवेटर यूज़ किया या फियर को मोटिवेटर यूज़ किया, नेगेटिव ब्रिक आप रखते जा रहे हैं अपनी फाउंडेशन के ऊपर।
हम्म।
काम ऊपर लेवल पे जो काम है वो होता जा रहा है, हो सकता है थोड़ा जल्दी हो जाता है, लेकिन फाउंडेशन बहुत कमज़ोर है, तो एक दिन वो क्रैश हो जाएगी।
रिलेशनशिप भी ब्रेक हो जाएगा एंड दूसरी तरफ प्रोपोगेट हो जाएगा यही थॉट प्रोसेस।
फिर भी ना जल्दी भी
हाँ,
अगर आपके हाँ
नहीं हो रहा है अगर आप सचमुच देखो।
it actually will not happen, या
हाँ, क्योंकि है ना व्यक्ति अपनी फुल पोटेंशियल से नहीं करेगा।
नहीं देगा जी।
जैसे नहीं आप बच्चा पढ़ रहा है लेकिन जबरदस्ती पढ़ रहा है, कहाँ तो ये भी पॉसिबल आपको गालियां दे कि भी कैसी माँ है, मुझे खेलने नहीं देती है।
हम्म।
यही बात सबॉर्डिनेट के साथ भी होगी कि बहुत ही एकदम
और वो काम कर रहे हैं उस नेगेटिव एनर्जी के साथ अंदर,
हम्म, that's what I am saying कि कहीं ना कहीं
कर रहे हैं
तो
एक नेगेटिव के साथ पूरा हो रहा है, तो this anger. So okay, one factor which comes to our mind, like हमने जब कहा बात की कि to control others, that creates anger, that is, हाँ, वी बिकम एंग्री।
this to control others, no to control others you become angry. हाँ, और एक जो बहुत ही इम्पोर्टेंट कारण है, मैंने कईयों को पूछा भी है, आप भी अगर कभी लोगों को पूछेंगे, कुछ लोगों की ये टेंडेंसी होती है कि मैं चाहूँ वैसे ही होना चाहिए, thing must go my way.
हम्म,
आप देखना जिसकी भी ये अगर पर्सनालिटी है तो उसको सदैव ज़्यादा गुस्सा आता है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि यह संभव नहीं।
हम्म।
मैं चाहूँ कि सदैव मेरी इच्छा के अनुसार हो, यह हंड्रेड परसेंट पॉसिबल नहीं है। और जब भी मेरी इच्छा के अनुसार नहीं होगा तो मुझे गुस्सा आएगा।
हम्म।
और इसके पीछे भी जो एक मनोवैज्ञानिक स्थिति है कि जब वो व्यक्ति छोटा होता है तब माता-पिता ने उनकी हर इच्छा को पूरी की है।
हम्म।
उसने पानी मांगा तो उसे दूध दे दिया गया, हाँ, कभी भी उसे फ्रस्ट्रेशन या तो ना नहीं कहा गया। और इसके कारण बचपन में ये स्थिति बन गई कि thing must go my way.
हम्म।
और बड़े होने के बाद भी वही जो साइकोलॉजिकल एक सेटअप रही और उसके कारण गुस्सा ज़्यादा आता है।
हम्म।
क्या इसका ऑपोजिट भी हो सकता है कि बचपन में I did not get things my way, शायद जब मेरे पास पावर नहीं थी, अब जब मेरे पास पावर आई है I tend to you know you know because
It can, can happen.
hmm.
these are what we talking about कि पेरेंट यू नो पेरेंटल कैसे अपब्रिंगिंग है वो
या या या
हम्म।
कैसे हमारी पर्सनालिटी पर अफेक्ट करती है आगे।
आगे को।
कई बार अगर बिल्कुल मेरी यू नो कार्य मेरी मर्जी अनुसार अगर नहीं हुआ, I did not get to do things which I wanted to do, फिर जब मैं उस एज पर पहुंचती हूँ I want to do everything my way, I want to control everybody, क्योंकि वो भी एक
hmm.
In opposite, exactly
personality disorder जो है हो
But
opposite
जाए।
again, the, uh, point which comes is like we why we have to know कि ये मैं क्यों कर रहा हूँ, because somewhere this is not good.
possible है। Hmm,
See, when I realize कि मैं इस वजह से एंग्री हूँ कि मेरी तरह से काम होना चाहिए.
हम्म,
So first is this realization.
हम्म, हम्म,
The realization has to set in. या मुझे खुद ये एहसास होना ज़रूरी है कि मैं गुस्सा इसलिए कर रहा हूँ, तभी तो फिर मैं कारणों पे जाऊँगा.
हाँ जी। हम्म, हाँ, तो यही hmm,
Basically, once, once I understand the reason, can I help it now?
Yeah, because I can understand कि nobody else will be able to do it the same way like me.
Hmm.
Because everybody is unique, everybody is different, and if everybody started doing things the way I do, the world will be very boring.
Hmm.
सब लोग एक ही तरह से अगर काम करने लग गए, एक ही तरह से सोचने लग गए, the world will be very boring. आज ये दुनिया इतनी सुंदर इसीलिए है क्योंकि आप अलग हैं और मैं अलग हूँ।
Hmm. क्योंकि there's,
अगर आप और मैं एक तरह करने लग गए, we won't be able to sit like this. It will be so boring.
there has to be diversity, yes.
Yeah.
Doctor साहब, एक मैं, एक मैं भी एग्जांपल एक ही देना चाहती हूँ कि एक बहुत बड़े अफसर से मैं एक जगह एक दिन मिली और, अ, वो अपने एक सबॉर्डिनेट को बहुत ही बुरी तरह से डांट रहे थे। एक लड़की थी, टाइपिस्ट थी उनकी, और वो बाहर गई और उसके बाद वो एकदम से नॉर्मल हो गए।
हम्म,
तो मैंने बोला कि आपने मेरे सामने उसकी इतनी बेइज्जती कर दी, क्यों, क्यों आपने ऐसा किया? कहता ये सात्विक गुस्सा है, गुस्सा भी कई तरह के होते हैं।
अच्छा। <laughs>
And he was not angry basically, he said I was just pretending to be angry and, uh, ये सात्विक गुस्सा है कि इसमें मेरे इसके जो मैंने ये गुस्सा किया है उसके अंदर एक उस व्यक्ति के लिए हित छुपा है, क्योंकि वो मैं इतना प्यार देता हूँ कि कई बार वो सर पे चढ़ जाते हैं।
hmm, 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 हम्म हम्म
तो अब उनको वो उतारना, मैं मतलब पर मेरे सामने किसी बाहरी आदमी के सामने ये करना तो मेरे लिए भी बहुत एम्बैरेसिंग है और उस व्यक्ति के लिए तो और भी एम्बैरेसिंग होगा।
हम्म हम्म Yes,
कहते नहीं ऐसा नहीं है, आ, ये एक सात्विक गुस्सा है और मुझे ये हमेशा काम आता है। तो उसके बाद उन्हें समझ में आ जाएगा लोगों को, इनको कि भाई अगर मेरे साथ आप ये करना चाहते हैं तो यहाँ मैं, मैं उनको कोई जवाब ही नहीं दे सकती थी। लेकिन मुझे कहीं ना कहीं अंदर ये फील हुआ कि this was not right, somewhere I think for both of them this was not good.
right. True, no? Good.
लेकिन क्या ऐसा होता है कि ये साथ, he was not angry, he was pretending to be angry, so what is this actually?
But one thing, no, it's very difficult. जैसे भी जो आप जिसको सात्विक गुस्सा कहते हैं ना, साइकोलॉजी में एक दूसरी टर्म है जिसको कहा fake anger, as a last resort.
हाँ, hmm हम्म
भी पहले और बहुत सारी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं, उन चीज़ों को अपनाइए, फिर भी अगर आपको रिजल्ट नहीं मिलता है तो कई बार आप झूठ मूठ का गुस्सा कर सकते हैं, परंतु बहुत मुश्किल है, उसके लिए बहुत एक्टिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि जब भी आप अपना आवाज़ बढ़ाते हैं, कुछ जोर से बोलते हैं, तो अंदर में फीलिंग्स भी आती है।
no but was this right? This is what I want.
It is not right, क्योंकि अगर उसे पता है, वो लड़की को पता है कि भी मेरे बॉस ऐसे ही झूठ मूठ ही गुस्सा करते हैं, आवाज़ बढ़ाते, फिर ठीक है, लेकिन तो रिजल्ट नहीं मिलेगा।
हम्म
अगर उसे पता है कि भाई ऐसे नाटक कर रहे हैं तो उसमें कोई चेंज आना नहीं है, नहीं पता है तो फिर तो उस पर इफेक्ट होगी।
और अगर उसे नहीं पता हो कि वो ना, हम्म
सात्विक गुस्सा कैसे कहा, वो खुद तो फील करेगी ना, हाँ, उल्टा उसका कंसंट्रेशन डिस्टर्ब होगा।
तो उसको वो गुस्से का तो वो फील करेगी ही करेगी।
इसके बाद वो जो काम करेगी एकाग्रता से नहीं कर सकती है, सारा दिन इसी बारे में सोचेगी, वह सही निर्णय नहीं कर सकती है, क्रिएटिव नहीं बन सकती है।
हम्म
तो सात्विक गुस्से जैसी कोई चीज नहीं।
हम्म this is what I wanted to clarify actually कि ऐसा कुछ नहीं है। एक और होता है राइटियस गुस्सा। लोग झूठ बोलते हैं तो मुझे बहुत गुस्सा आता है, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता कि लोग झूठ बोल रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
तो क्या मेरे पास ये अधिकार है कि लोग क्या कह रहे हैं क्या नहीं कह रहे हैं? लेकिन I have also been like this, you know, I am, but suddenly I am realizing that do I have the right to be angry?
हम्म या, या,
This is their life.
हाँ। और इसमें तो एक ये सोचना है कि गुस्से से क्या लोग सच बोलेंगे?
Hmm
अगर सच बोलेंगे तो भले गुस्सा करो, परंतु क्रोध करने से बच्चे सच नहीं बोलेंगे। उल्टा प्यार से उनको एक्सेप्ट करेंगे तो बच्चे सच बोलेंगे।
hmm
सबॉर्डिनेट भी सच नहीं बोलेंगे गुस्से से। उल्टा इसमें तो ये चाहिए कि भी आप चाहते हैं कि बच्चे सच बोले तो आप भी सच बोलो, नो यू बिकम ट्रूथफुल।
hmm
तो ऑटोमेटिकली बच्चे हम जो सिखाते हैं वैसा नहीं सीखते, हम जो करते हैं उससे ऑटोमेटिकली बच्चे सीखते हैं।
इवन सिस्टर शिवानी, हम अगर वो देखें जो सेलिब्रिटीज़ अपने कुछ कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स देते हैं, बहुत बार ये देखा गया है, what makes you angry and the answer is when people lie. तो Again you know like
Again I am giving a justification for my anger, ठीक है। अ, जैसे परमात्मा हमें बहुत सुंदर बात एक यहाँ पे सिखाते हैं कि अगर दूसरे ने गलती की, चलो मान लिया, एक्सेप्ट कर लिया कि दूसरे ने गलती की, तो क्या आ-, उसकी गलती सुधारने के लिए आप उससे बड़ी गलती करेंगे?
हम्म
You know, उसने गलती की, आपने भी गलती की, तो फिर आपको क्या हक रहा उसको ठीक करने का? क्योंकि उसने झूठ बोला, उसने गलती की, आपने गुस्सा किया, आपने गलती की।
लेकिन मैं तो कहता हूँ कि झूठ बोलने से बड़ा तो पाप है ही नहीं, गुस्सा तो कोई पाप ही नहीं है।
गलती तो गलती हुई ना, दूसरे की गलती को अगर पहली बात हमें कोई राइट भी नहीं है, लेकिन दूसरे की गलती को चेक करने का आपको हक तब है जब आप बिल्कुल परफेक्टली राइट पर हैं। आप भी गलती करके दूसरे की गलती को सुधारें तो उसकी दूसरे के ऊपर कोई बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट उस चीज़ का पड़ेगा ही नहीं। एंड इसीलिए हम सब लोग दूसरों को सुधारने की कोशिश करते रहते हैं, but it's nothing is really working, it won't work that way, क्योंकि हम खुद वो गलतियाँ या उससे भी बड़ी गलतियाँ कर रहे हैं। और जैसे डॉक्टर साहब ने कहा सच बोलने का, अगर आप गुस्सा नहीं करेंगे जब किसी ने इस तरह से गलती की है, तब वो सच बोलेंगे, इधर विद अ जूनियर और विद अ चाइल्ड।
लेकिन क्या लेकिन उनको हम इस बात का तो एहसास करा दें कि हमें पता है कि आपने सही नहीं बोला है।
नहीं, अगर जब उन्होंने कोई गलती, देखो झूठ कहाँ से स्टार्ट होता है, हम झूठ कब बोलते हैं? हम झूठ तभी बोलते हैं जब हमें सच बोलने का डर है, और डर ये है कि सच बोलेंगे तो कोई एक्शन लिया जाएगा।
डांट।
जब हमें ये पता होगा कि अगर मैंने सच बताया मुझे डांट नहीं पड़ेगी, if I am sure about this कि मुझे डांट नहीं पड़ेगी, मैं आपको सच बता दूंगी। लेकिन if I am sure about this कि आपको सच बताने के बाद मुझे डांट पड़ेगी, तो easier choice for me is झूठ बोलो और निकल जाओ। So it's all about I know what your response is going to be.
hmm तो अगेन ट्रस्ट भी आ जाता है।
Trust आ जाता है ना उसमें, आपको पता है कि दूसरा आपको समझेगा कि आपने जो गलती की, never mind, he will accept you, आप सच बोलेंगे। देयर इज़ नो रीज़न, कोई झूठ नहीं बोलना चाहता क्योंकि खुद को बहुत गिल्टी लगता है उसके बाद, लेकिन उसके पीछे रीज़न यही है, फियर।
हम्म और फिर आदत पड़ती जाती है धीरे धीरे, जब हमने एक बार झूठ
धीरे धीरे संस्कार बन जाएगा।
तो फिर आदत होगी भाई।
बोला तो। तो यहाँ ये हम ये जानना चाहते हैं कि जब कोई झूठ बोले, जो मुझे भी गुस्सा बहुत आता था कि भाई झूठ बोलते हैं तो I just can't tolerate, this is like lot of people saying this कि I just can't tolerate, so what has to be done, क्या करना है?
पहले तो मैं समझता हूँ और थोड़े ना गुस्से के कारण मैं बता दूं आपको, नहीं, और जैसे ये है ना झूठ बोलने के, ऐसे दूसरी एक बात है, अन्याय को कुछ लोग सहन नहीं कर सकते।
हम्म
जब भी अन्याय होता है तो उनको गुस्सा आ जाता है, तो हाँ गलत हो रहा हो तो उनको गुस्सा आता है।
गलत हो रहा होता है।
अभी भले बात ठीक है, ऊपर से तो यह लग रही है कि भी अन्याय को क्यों सहन करे, गलती को क्यों सहन करे, परंतु फिर भी सोचना यह है कि गुस्से करने से क्या अन्याय कम होगा?
हम्म
गुस्सा अन्याय को कम करने वाला नहीं। आप भले गांधी जी की तरह कैंपेन करो, नहीं और कुछ करिए, वह राइट है, परंतु क्रोध से आपको भी नुकसान है, सामने वालों को भी हानि है। तो इसके कारण जब अन्याय हो तब भी सोचिए कि और कोई स्ट्रेटेजी को मुझे अपनाना है कि जिसके द्वारा आपको एक लॉन्ग टर्म रिजल्ट्स मिलेंगे, क्रोध से नहीं मिलेंगे।
हम्म जी, अगेन वह भी रिफ्लेक्स एक्शन लगता है।
क्रोध एक ऐसा वेपन है, I tell you, anger is a weapon, it's a weapon जिसको हमने हर परिस्थिति में यूज़ करना शुरू कर दिया है। What we are not realizing that weapon doesn't work, that weapon doesn't work, it's not providing any result.
hmm.
लेकिन फिर भी हम उसी शस्त्र को बार बार यूज़ करे जा रहे हैं और उससे चोट
हमें खुद को लग रही है।
दूसरे को नहीं लगती उतनी ज़्यादा, वो भूल जाएगा थोड़ी देर बाद। और डॉक्टर साहब ने तो कितना अच्छा बताया, वो पूरा जो बॉडी के अंदर भी उसका इफ़ेक्ट होता है, माइंड पर भी होता है।
हम्म।
तो अगर हम ये याद रख लें कि ये एक हथियार है मेरे हाथ में जिससे मैं दूसरों को हानि, you know, मारने की कोशिश कर रहा हूँ, उसका किसी और पर कोई अच्छा इफ़ेक्ट नहीं होने वाला है, वो सिर्फ मेरा ही नुकसान करे जा रहा है, तो हम उसको धीरे धीरे ऑटोमेटिकली ख़त्म कर देंगे।
कोशिश तो कर रहा हूँ,
बहुत ईजी है ख़त्म करना, it's just this understanding, तो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा फिर।
और, और कुछ कारण भी देखते हैं ना, क्योंकि थोड़े अगर कारण अच्छे से डिस्कस हुए तो सभी इसका उपयोग भी कर सकेंगे।
सचमुच ख़त्म कर सकते हैं। जी। जी।
कुछ हमें छोटे से फायदे भी होते, इसलिए लोग गुस्सा करते हैं। एक तो अगर हम चर्चा कर रहे हैं और चर्चा में मुझे लगता है कि मेरी हार हो रही है, आपकी जीत हो रही है, तो उसी क्षण मैं गुस्से में आ जाता हूँ ताकि चर्चा वहीं बंद हो जाए और मुझे हार को स्वीकार नहीं करनी पड़े।
हम्म। हम्म।
बोले छोटा सा फायदा है, परंतु वहाँ भी अपने आप को समझा है कि सबसे अच्छा है कि मैं हार को स्वीकार करूँ ताकि दोबारा मैं अपने लॉजिक को और इम्प्रूव करूँगा।
और हो सकता है जो दूसरा कह रहा है उसके लॉजिक को मैं समझ के उसे इनकॉर्पोरेट कर लूँ।
हाँ जी, बिल्कुल। हाँ। दूसरी एक ऐसी भी बात है कि कोई चीज़ को आप पोस्टपोन कर रहे हैं, आपको कोई काम दिया गया, आप नहीं कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, लेकिन जब अंतिम समय आता है जवाब देने का, तो उससे बस थोड़ा समय पहले आप गुस्से में आ जाते हैं, ताकि आपके लिए तैयार बहाना है कि क्योंकि बच्चों ने गुस्सा दिलाया इसके कारण मैं ये काम नहीं कर पाया।
हम्म। हम्म। कि मुझे आपने गुस्सा दिया।
तो ऐसी सूक्ष्म बातों पर भी ध्यान देना चाहिए। वो एक इंटरनल मैकेनिज्म्स है, उसको हम अंडरस्टैंड करें तो भी बहुत फायदा होगा। और एक चीज़ यह भी है कि जो लोग अपने आप को इंफीरियर फील करते, जो हीनता के शिकार है, उनको भी गुस्सा ज़्यादा आता है, क्योंकि जब वो गुस्सा करते हैं तो उनको अच्छा लगता है और उसके कारण वो बार-बार करते हैं।
हम्म। एम्पावर्ड फील करते
हाँ, नहीं तो आमतौर पर वो वीक फील कर रहे हैं, लगता है कि भाई मेरे में कोई शक्ति नहीं है, परंतु गुस्सा करने से उनमें शक्ति आ जाती है, एक अच्छा फील करते हैं,
बाहरी शस्त्र लेके, जैसे आपने कहा वहाँ वो एक शस्त्र लेके एक वेपन की तरह यूज़ करके।
यूज करते हैं। और कुछ अगर कारण देखने हो कि जब आपको नींद की कमी है, नींद आपको ठीक से नहीं आई, कब आपको बहुत भूख लगी है, जो लोग बीमार है ज़्यादा, स्पेशली बूढ़े लोग की भी जो लंबे समय से बीमार है, तो भी आप देखेंगे वो चिड़चिड़े हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
वो दूसरों पर गुस्सा नहीं कर रहे हैं, शायद अपने आप से ऐसी उनकी स्थिति है, क्योंकि वो बीमारी के कारण ही वो अपने आप को वीक महसूस करते हैं। इन सब कारणों को एक बार अच्छे से समझना चाहिए और जब आपको समझ में आ जाए कि मुझे क्रोध क्यों आता है, तो फिर उसका निवारण सचमुच जो आप पूछ रहे हैं वह भी पॉसिबल है।
हम्म। तो मतलब पहली, पहला जो, अ, मुकाम हमें तय करना है वो है कि कारण तक पहुँच जाए। उसके बाद हमारे जो निवारण की तरफ अगर हम बढ़ते हैं तो निवारण is again self counselling can be really helpful.
And understanding कि दूसरा, सबसे पहला निवारण यही होगा कि दूसरा मुझे गुस्सा नहीं दिला सकता, ये खुद मेरे हाथ में, तो आधा तो इसी से ख़त्म हो जाता है, क्योंकि अभी तक हमेशा कोई और मुझे गुस्सा दिला रहा था। ये अंडरस्टैंडिंग ही अपने आप, क्योंकि मैं खुद से गुस्सा नहीं करना चाहूँगी जब मुझे समझ में आ गया कि उसका इतना डैमेज है, लेकिन मैं खुद से नहीं कर रही ना, आप मुझे दिला रहे हैं, तो then I feel कि nothing is in my control, so that itself changes so much of the perspective देखने का।
और जो सरल सी बात, तो हम बच्चे थे तब से हमको ये बताई गई है कि जब गुस्सा आए तब उसको पोस्टपोन करो, हाँ बहुत कुछ करो, हाँ ये जो सब, बट दे वर्क, हाँ if you really do it every time, सिर्फ हमको राइट मोमेंट पर करना चाहिए।
हम्म, वो दस तक गिन लो, पानी पी लो, बहुत कुछ कर लो। hmm. पॉज, एक्चुअली वो पॉज जो है वो आपको एकदम से इंटरनलाइज कर लेगा कि कारण क्या था, and then again if we are able to remember that it's a weapon which will not work.
हम्म, करता है, हाँ,
So the moment will remember that this is a weapon which will, if it's not gonna work, हमारा सोल्यूशन नहीं निकलेगा, we should actually, we can actually come back.
not work, या तो फिर नहीं हम कुछ और करेंगे।
Hmm.
समझो आपने पानी पाल पी लिया और you got in touch with reality, क्योंकि क्रोध वह क्षणिक पागलपन है, वो पागलपन अगर आपका 15-20 सेकंड में कम हो गया तो फिर आप राइट टाइप ऑफ रिएक्शन भी दे सकेंगे।
Hmm.
और कहीं और एक अच्छी युक्ति है, गहरा सांस लो।
Hmm. Hmm.
एक बार मेरी एक वर्कशॉप हुई थी, हाँ, तो जिसमें एक टीचर ने कहा कि मुझे इतना गुस्सा है, इतना गुस्सा है कि एक बार मैंने अपने प्रिंसिपल को पीट दिया और फिर कोर्ट में केस हो गया।
Working on your breathing. Hmm. Hmm, hmm, hmm.
करीब 10 साल तक मुझे कोर्ट के चक्कर लगाने पड़े। और ये सारी प्रक्रिया में मैं अंत में अभी यह सीखा हूँ कि जब क्रोध आए तो 4-5 गहरे सांस लो, तो उससे भी एक समय मिल जाता है और समय मिलने के बाद आप राइट रिएक्शन दे सकते जाते हैं।
Hmm. Hmm. हम वो एक्शन तक नहीं पहुँच पाते ना, क्योंकि वो एक्शन ही हो गया, इतना एक्सट्रीम केस था।
हाँ, हम्म, और
तो डॉक्टर गिरीश पटेल, आज पूरा हमने ये जानने की कोशिश की कि गुस्सा जो है उसके कारण क्या हैं, क्योंकि कई तरह के कारण सामने आए।
हम्म,
सबसे इम्पोर्टेंट कारण जो, जो कि एक बहुत इनहेरेंट कारण है, इनहेरेंट वजह है, वो ये कि दूसरे मेरी तरह समझें, जो मैं कह रहा हूँ उस तरह हो जाएं, तब अगर वो नहीं कर रहे हैं तो मुझे गुस्सा आता ही है।
जी, आता है,
उसके अलावा एक सात्विक गुस्से की हमने <laughs> बात उसको ढूंढने की कोशिश की कि दूसरों को चेंज करने के लिए, दूसरे के भले के लिए, कोई, आ, कोई अगर झूठ बोल रहा है, कोई अन्याय हो रहा है, तब मुझे गुस्सा आता है। वो सारे गुस्से कहीं ना कहीं एक शस्त्र के रूप में है हमारे हाथ में, जिसका कहीं कोई सोल्यूशन नहीं आ रहा। अगर हमने अन्याय के खिलाफ भी लड़ना है तो गुस्से की ज़रूरत नहीं है, कई और तरीके हैं जो अपनाए जा सकते हैं।
नहीं है,
तो डॉक्टर गिरीश पटेल, सिस्टर शिवानी, बहुत बहुत शुक्रिया। और अगली कड़ी में हम गुस्से की हमने इतनी बातें कर ली है, अब थोड़ा खुशी को भी तलाशने की कोशिश करेंगे।
जरूर।
<laughs> जी हाँ, कहा जाता है कि गुस्से का एंटीडोट जो है वो खुशी यानी हैप्पीनेस है। तो हैप्पीनेस हमारी ज़िंदगी में कैसे आ सकती है? अभी हमने ये जाना कि गुस्से के कारण क्या है और गुस्सा कैसे हटाया जा सकता है। जैसे कारण पता चलेगा तो हम हटा भी देंगे, जैसे ही हटेगा तो शायद हैप्पीनेस आ जाएगी। <laughs> तो चलिए इस मोड़ पर आपसे ये भी कह देते हैं कि अगर आपके पास कोई सवाल है तो आपका स्वागत है, आप हमें फ़ोन कर सकते हैं या ईमेल द्वारा भी हमें संपर्क कर सकते हैं।
If you wish to discuss your problem or have a question to ask or want to know your nearest Rajyoga Meditation Center, call us on 099 99 744 555.
इसी के साथ Awakening विद BrahmaKumaris में आज इतना ही, लेकिन अगली कड़ी में फिर आपसे मुलाकात करेंगे और कुछ अपने बारे में जानने की कोशिश करेंगे, जानेंगे कि कैसे ज़िंदगी में खुशी को हम अपना सकते हैं, तलाश सकते हैं। अब दीजिए इजाज़त, नमस्कार।
Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. ये ध्वनि मंगल ध्वनि है। Om Shanti Om. This sound is a sacred sound. Om Shanti Om. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om.